हेलो एवरीवन, देखिए आज हम जो करने जा रहे हैं वो टॉपिक है अपना mirror formula for concave mirror virtual image के लिए। पिछले लेक्चर में हमने रियल इमेज के लिए मिरर फॉर्मूला कैलकुलेट किया था concave मिरर के केस में। अब हम कर रहे हैं वर्चुअल इमेज। तो उसके लिए देखो हमने रे डायग्राम बनाना पड़ेगा। अब concave मिरर वर्चुअल इमेज किस केस में बनाता है, ऑब्जेक्ट हमारे पास कहाँ रखा हुआ हो, तो ये हमने टेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है। जब ऑब्जेक्ट को हम पोल और फोकस के बीच में हम रखते हैं तब concave मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है। तो हमने यहाँ पर ऑब्जेक्ट को रखना है ऐसे। तो पहला काम क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रे ऑफ लाइट लेके जाते हैं और वो टकराने के बाद हमेशा फोकस में से जाती है इस प्रकार से। और दूसरा काम क्या होता है, टो से सेंटर ऑफ कर्वेचर के अंदर से रे ऑफ लाइट जाती है और वो इस प्रकार से कहीं नहीं मुड़ती। ठीक है, अब देखो हमें क्या लग रहा है कि ये रे ऑफ लाइट जो है यहाँ तो ज्यादा गैप बन रहा है, तो हो सकता है कहीं ना कहीं पीछे बन रही हो, तो हम क्या करेंगे इसको पीछे बढ़ा के देखेंगे ऐसे इस प्रकार से, और ये पीछे किसी पॉइंट के ऊपर मिल जाएगी। जिस भी पॉइंट पर मिलेगी तो वहाँ हमारी इमेज बन जाएगी। ठीक है, ये हमारी इमेज हो जाएगी। तो वर्चुअल इमेज बन रही है। इसको यदि हम नाम दे दें यहाँ पर ए बी, तो ये क्या बन जाएगा, ए डैश बी डैश बन जाएगा। इसको हमने नाम दे दिया यहाँ पर क्यू, और यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करवा देते हैं, ये बन जाएगा पी डैश। ठीक है, तो ये हमारा हो गया रे डायग्राम। अब इसके अंदर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो इमेज डिस्टेंस हो गया वी, और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो बन गया एफ, और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस बन गया आर, और ये जो ऑब्जेक्ट हमने रखा हुआ है ये डिस्टेंस बन गया यू। ठीक है, तो अब देखो अकॉर्डिंग टू रे डायग्राम इसके अंदर क्या है, ए बी ऑब्जेक्ट है, A B is the object and A dash B dash it's a virtual image. ठीक है, ये वर्चुअल इमेज हो जाएगी। तो उसी तरह से हमने दो ट्रायंगल लेके चलनी है, दो सिमिलर ट्रायंगल। ठीक है, तो देखो यूजिंग ट्रायंगल अब दो सिमिलर ट्रायंगल जिसमें ऑब्जेक्ट भी आता हो और इमेज भी आती हो, तो इमेज तो ये बन रही है आपकी यहाँ पर ऐसे, ठीक है, और ऑब्जेक्ट ये है, तो इसमें हमने देखना है, ठीक है। तो इसके लिए देखो ए बी सी ये जो है इसके अंदर ऑब्जेक्ट आ गया, और A dash B dash C इसमें हमारे पास इमेज भी आ गई, तो ये हम यूज करेंगे triangle A B C and A dash B dash C. वही पहले वाले में जैसे हमने किया था, ऑब्जेक्ट की हाइट डिवाइड बाई इमेज की हाइट, मतलब A B divide by A dash से B dash is equal to फिर B C divide by B dash C, इसको हमने फर्स्ट इक्वेशन दे दिया, ठीक है। ऑल्सो ट्रायंगल जो है P dash Q F and A dash B dash F, देखो ये पी डैश क्यू एफ ये वाले ट्रायंगल, क्योंकि ये डिस्टेंस जो है ए बी ये क्यू पी के बराबर है, तो ये वाला भी तो हमारे एज ए ऑब्जेक्ट काम करेगा, और इमेज के लिए ये हो गया, तो ए डैश बी डैश और एफ, ठीक है, ये हो जाएगी हमारे पास। तो इसके अंदर वही object Q P divide by image distance, ये वाला हो जाएगा जो इमेज वाली height A dash B dash is equal to P dash F और divide by P B dash, sorry F तक था ना हमारा ये, हाँ, तो ये हो जाएगा बी डैश एफ, ठीक है। अब हमें पता है कि जो क्यू पी है वो किसके इक्वल है आपका, क्यू, सॉरी ए बी के इक्वल, ये जो है आपका ए बी के इक्वल है, ठीक है, क्यू पी डैश बोल देते हैं, ये वाला क्यू पी डैश जो है वो ए बी के बराबर है। तो यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, जो क्यू पी लिखा हुआ है इसकी जगह पर हम ए बी लिख सकते हैं। तो A B divide by A dash B dash is equal to P dash F divide by B dash F, ये हमारी सेकंड इक्वेशन हो जाएगी, ठीक है। अब फर्स्ट और सेकंड को कंपेयर करवाते हैं।
कंपेयरिंग फर्स्ट एंड सेकंड, तो क्या हो जाएगा आपके पास, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ बचेगा B C divide by B dash C is equal to P dash F divide by B dash F. Clear है ये बात? चलिए, अब जो अपर्चर स्मॉल होता है हमारे पास, when aperture is small, जब अपर्चर स्मॉल है तो इसका मतलब ये हुआ कि पी डैश एफ जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, पी एफ के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो इक्वेशन है इसको हम कैसे लिख सकते हैं, B C divide by B dash C is equal to P F divide by B dash F. ठीक है, अब इसमें जो जो डिस्टेंस हमें पता है वो सारे हम लिख लेते हैं। देखो बी सी, बी से सी तक का हमें ये डिस्टेंस नहीं पता, तो हम क्या करेंगे, पी सी में से पी एफ अगर घटा देते हैं तो हमारे पास, सॉरी पी सी में से पी बी, तो बी सी बच जाएगा हमारे पास। ठीक है, तो बी सी को हम क्या लिख सकते हैं, पी सी माइनस में P B divide by B dash F, B dash C, B dash C है ये पहले, तो बी डैश सी के अंदर देखो हमें पी से सी तक का पता है और पी से बी तक का पता है, तो दोनों को जोड़ देंगे तो टोटल डिस्टेंस निकल आएगा हमारे पास। तो ये बन जाएगा आपके पास पी सी प्लस में पी बी डैश। ठीक है, is equal to P F का तो हमें पता है फोकल लेंथ है, B dash F, B dash F, तो इसमें पी बी डैश के अंदर पी एफ जोड़ देते हैं, पी एफ प्लस में पी बी डैश, तो ये आपके पास पूरा डिस्टेंस बच जाएगा। ठीक है, अब देखो पी सी क्या है, पी से सी तक का आर है, माइनस का हो जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन हो गई, माइनस का पी बी, पी से बी तक का यू, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का U, P C again minus R, plus में P B dash, P B dash. तो देखो यहां से हम ऐसे मेजर करने लग रहे हैं और रे ऑफ लाइट भी ऐसे जा रही है, सेम डायरेक्शन होगी, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, प्लस का, और ये इमेज है तो इमेज बन जाएगी, is equal to P F हो गया एफ के बराबर माइनस का, और पी एफ यहां पर भी माइनस का F, P B dash again आपके पास प्लस का वी हो जाएगा। ठीक है, अब हमें पता है कि जो फोकल लेंथ है वो हमारे पास यानी आर जो है वो टू एफ के बराबर होता है, ठीक है। तो आर की जगह हम टू एफ लिख सकते हैं, तो माइनस का टू एफ प्लस का u divide by minus का टू एफ और प्लस का v is equal to minus का f divide by minus f plus v. Cross multiply करवा देते हैं, यानी माइनस का टू एफ प्लस का यू और इनटू में हो जाएगा माइनस एफ और प्लस में वी, यहाँ पर हो जाएगा माइनस एफ और माइनस का टू एफ और प्लस का वी हो जाएगा, ठीक है। पहले इसकी करवाते हैं, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस का टू एफ स्क्वेयर, फिर इसकी इसके साथ करवाते हैं तो माइनस का टू एफ वी, ठीक है। अब इसकी इन दोनों के साथ तो ये हो जाएगा माइनस का यू एफ, अब इसकी इसके साथ प्लस का you we हो जाएगा, ठीक है, is equal to यहां करवाओगे तो प्लस का हो जाएगा आपका ये टू एफ स्क्वेयर, ठीक है, और इसकी इसके साथ करवाओगे तो माइनस का एफ वी हो जाएगा। तो टू एफ स्क्वेयर से two F square cancel out हो जाएगा, ये टू एफ वी है इसको दूसरी साइड लेके चले जाओ, तो यहां क्या बच जाएगा यू एफ माइनस का प्लस का U V is equal to minus का एफ वी और प्लस का टू एफ वी. तो माइनस का एफ वी और प्लस का टू एफ वी हाफ बच जाएगा, माइनस का यू एफ प्लस का U V is equal to F V बच जाएगा, ठीक है। इस इक्वेशन को डिवाइड करवा देते हैं दोनों साइड you V F से, तो देखो dividing both sides by U V F, तो ये था आपके पास minus U F divide by U V F plus में U V divide by U V F is equal to F V divide by U V F. तो यू एफ से U F cancel out, U V से यू वी और एफ वी से एफ वी कैंसिल आउट, क्या बच गया यहां पर माइनस का वन बाई we plus का one by F is equal to one by U, और ये दूसरी साइड जाकर प्लस का बन जाएगा, सॉरी यहां पर एफ, एफ होगा ये, तो one by F is equal to one by U दूसरी साइड चला जाकर प्लस का बन गया, तो ये आपके पास mirror formula बन गया, ठीक है। Thank you.